Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि जिन्होंने आपके साथ गलत किया है, जिन्होंने आपके साथ बुरा किया है, क्या वो अपने किए पर शर्मिंदा हैं या फिर ये एक उनकी फिर से एक चाल है आपको फंसाने के लिए, या फिर से वो कोई चाल चल रहे हैं आपको फंसाने के लिए, या कोई दाव चल रहे हैं। ठीक है, इस रीडिंग के थ्रू हम देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप personal reading लेना चाहते हैं या चाहती हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और देखते हैं कि जिन लोगों ने आपके साथ गलत किया है, बुरा किया है, क्या वो अपने किए पर शर्मिंदा हैं या नहीं, या फिर से ये कोई चाल है उनकी, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। तो जिन लोगों ने भी आपके साथ बुरा किया है, गलत किया है, क्या वो अपने किए पर शर्मिंदा हैं या नहीं, या फिर ये फिर एक कोई उनकी चाल है आपको किसी चीज़ में फंसाने के लिए। तो यहाँ पर जो कार्ड आ रहा है वो आ रहा है ace of cups. Ace of cups का कार्ड है। वर्ल्ड का कार्ड है, the world का कार्ड है, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है और थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, सेवन ऑफ वॉन्ड्स है, सन का कार्ड है, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, मैजिशियन का कार्ड है, सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है और यहाँ पर जो कार्ड है वो है नाइन ऑफ कप्स। कप्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा है, वाटर एलिमेंट बहुत ज़्यादा है। बॉटम ऑफ द डेक जो आ रहा है वो आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्च्यून। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपकी राशि की बात करती हूँ, आपकी राशि क्या हो सकती है। देखिए, आपकी राशि वृष, कन्या या मकर हो सकती है, आपकी राशि कर्क, वृश्चिक, मीन हो सकती है, मिथुन हो सकती है, सिंह हो सकती है या कन्या हो सकती है। कन्या मैंने बताई दी आपको, है ना। आपका जुपिटर बहुत स्ट्रांग हो सकता है, आपका शनि बहुत स्ट्रांग हो सकता है, सूर्य बहुत स्ट्रांग हो सकता है, बुध बहुत स्ट्रांग हो सकता है। यहाँ पर जो एनर्जी निकल कर आ रही है मुझे आप लोगों की, वो ये नज़र आ रही है कि आप लोग बहुत सेंसिटिव हो, बहुत इमोशनल हो, इंट्यूटिव भी बहुत हो, बहुत ज़्यादा किसी की बातों में आ जाते हो, बहुत जल्दी ये कह सकते हैं कि इमोशनल हो जाते हो, सेंसिटिव हो जाते हो, बहुत जल्दी आपको लोगों पर दया आ जाती है, बहुत जल्दी इमोशनल हो जाते हो, इंट्यूटिव भी हो। आपको आ, आपका जो इंट्यूशन पावर है या इंसाइट में बोल सकती हूँ, बहुत स्ट्रांग हो सकता है और आपका इंट्यूशन काम भी करता है। जो भी इंट्यूशन आपको आता है वो सत्य निकल जाता है। कई बार आपको पहले से चीज़ों का आभास भी हो जाता है, लेकिन कई बार आप अपने इंट्यूशन की नहीं सुनते हो, आप अपनी सोल वॉइस की नहीं सुनते हो। ऐसा मुझे यहाँ पर कार्ड्स देखकर लग रहा है। और जो भी लोग आप, जिन्होंने भी आपके साथ गलत किया है या जिन्होंने भी आपके साथ बुरा किया है, उनको मैं यहाँ पर बोलूँगी कि उनको कोई शर्मिंदगी नहीं है अपने kiye par, क्योंकि अगर उन्हें शर्मिंदगी होती वो ऐसा करते ही नहीं, आपको हर्ट ही नहीं करते, आपको दुखी ही नहीं करते, आपको बार-बार ये कह सकते हैं आपका शोषण नहीं करते, बार-बार आपको let down करने की कोशिश नहीं करते, नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करते। बट यहाँ ये जो शर्मिंदगी है ये सिर्फ और सिर्फ एक बहाना है। यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, लेन देन बराबर करना या कोई हिसाब बराबर करना या फिर से कोई चाल चलना आपको फंसाने के लिए, या आपको फिर से किसी गड्ढे में डालने की कोशिश कर रहे हैं, फिर से ये कोई आपके लिए जाल बुनने की कोशिश कर रहे हैं।
एस ऑफ कप्स का कार्ड है। हो सकता है बहुत सारे लोग, देखिए कोई भी हो सकते हैं, timeless reading है, collective reading है, और जब कभी भी ये किसी किस, अ, जब कभी भी कोई इस रीडिंग को देखेगा ये किसी ना किसी के साथ रिजोनेट जरूर करेगी। तो यहाँ पर कोई भी हो सकता है, वो इंसान आपका रिश्तेदार हो सकता है, आपका कलीग्स हो सकते हैं, आपके फ्रेंड सर्कल में कोई हो सकता है, वर्क प्लेस के कोई लोग हो सकते हैं, पड़ोसी हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। ये जो लोग हैं इनको कोई भी शर्मिंदगी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ आपसे पास्ट का जो भी चीज़ें हुई, हो सकता है देखिए पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें हुई जिनके कारण ये लोग जो थे आपसे अलग हो गए, या ये हो सकता है कोई इशू क्रिएट हो गया, आपकी इन लोगों से लड़ाई हो गई, झगड़ा हो गया, बट फिर से इन लोगों ने आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया और आपसे कहा कि वो शर्मिंदा हैं apne kiye par, वो किसी और के कहने पर ऐसा कर बैठे थे या अनजाने में या नादानी में उनसे ये गलती हो गई, हो सकता है, लेकिन उनका जो असली मकसद है वो आप अभी समझ ही नहीं पाए हैं। The world का कार्ड है, वो आपको जो है किसी ना किसी तरह का धोखा देना चाहते हैं, कोई उनकी मंशा है। नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है जो वो पूर्ण करना चाहते हैं, और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है, आपको ये लग रहा होगा कि इनसे सुलह हो गई, इनको अपनी गलती का एहसास है, इनको पश्चाताप है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो लोग हैं इनकी मैजिशियन की एनर्जी है, और मैजिशियन की एनर्जी आपको क्या बताती है? मैजिशियन वो इंसान होता है जो साम दाम दंड भेद लगाकर अपनी मंशाओं को पूरी करता है, अपनी इच्छाओं को पूर्ण करता है और किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट कर सकता है अपनी बातों से। इस तरह की ये इंसान एक्टिंग करते हैं, इस तरह का, अ, अभिनय करते हैं आपके सामने कि आप उनकी बातों में आ जाते हैं। क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है, बहुत ऑब्सेसिव एनर्जी और पजेसिव, पजेसिव एनर्जी है। द सन का कार्ड है, ये जो है आपकी लाइफ को ख़राब करना चाहते हैं। ये आपकी लाइफ में जिस तरह से आप शाइन कर रहे हो, जिस तरह से आप आगे बढ़ रहे हो, खुश हो अपनी लाइफ में, ये आपकी खुशी नहीं देख पाते हैं। ये आपकी लाइफ को ख़राब करना चाहते हैं। ये किसी ना किसी तरह की बार बार आपको जो है चाल चलते हैं आपको फंसाने के लिए, और आप इन सब चीज़ों को समझ नहीं पाते हो। आप इनकी चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाते हो। वो वाली कंडीशन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। और ये जो लोग हैं, ये थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, ये हो सकता है बहुत जल्दी जो है लोगों से घुल मिल जाते हैं, या आपको ऐसा लगता हो कि ये जो लोग हैं ये बहुत फ्रेंडली हैं, ये जो हैं इनके मन में कोई, आपको ऐसा लगता है क्योंकि ये बार-बार आपसे बोलने लगते हैं, बार-बार आपसे बात करने लगते हैं, माफ़ी मांग लेंगे या अपनी सॉरी बोलकर फिर से आपके लाइफ में एंटर हो जाते हैं। लेकिन असली मकसद जो है इनका कुछ और है। असली मकसद है आपसे बदला लेना, आपको दंड देना, आपको फिर से किसी ना किसी जाल में फंसाना, ताकि, क्योंकि हो सकता है इनके मन में आज भी आपके लिए टशन है, इनके मन में आज भी आपके लिए छल और कपट भरा है। ऊपर से हो सकता है ये आपसे बहुत हंस हंस के बोलते हो, बहुत प्यार से बोलते हो, बहुत सहानुभूति दिखाते हो, बहुत अपनापन दिखाते हो, लेकिन असल में ये सब चीज़ें नहीं हैं। असल में तो कुछ और ही चल रहा है जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। सॉरी, बार बार जो है कैमरा हिल जा रहा, सॉरी। तो यहाँ पर कुछ कार्ड्स और मैं निकालूंगी ओशो ज़ेन से। तो यहाँ पर जो कार्ड है वो है करेज। आपकी हिम्मत को ये लोग तोड़ना चाहते हैं। मास्टर का कार्ड है, exhaustion, creator, and bottom of the deck जो है पॉलिटिक्स। देखिए मैंने आपको क्या बोला था, अभी बोला था, और यहाँ पर bottom of the deck politics का कार्ड आ गया। बहुत पॉलिटिक्स चलते हैं ये लोग, बहुत ज़्यादा जो है मुंह पर कुछ और दिल में कुछ और इनके चलता है। ये ऐसे लोग हो सकते हैं जो तेरे मुंह पर मेरी और मेरे मुंह पर तेरी करने वाले हों, बहुत मीठा बोलने वाले।
और इन लोगों की जो बातें हैं इतनी मीठी होती हैं कि कोई भी इनसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाता है। बहुत मीठा बोलते हैं, लेकिन ये आपकी लाइफ को एग्जॉशन, मतलब ये आपकी लाइफ को बहुत ऐसा करना चाहते हैं ताकि आप फिर से टूट जाओ। जो हिम्मत आज आपके अंदर आई है आगे बढ़ने की, कुछ कर गुजरने की, वो हिम्मत को ये तोड़ना चाहते हैं। मास्टर का कार्ड है, क्रिएटर का कार्ड है, लेकिन वो ये नहीं समझते हैं कि वो बार-बार कुछ ना कुछ चाल चलते हैं और आपको फंसाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो क्रिएटर है, जो मास्टर है, जो ईश्वर है, कहीं ना कहीं से आपको हेल्प करते हैं, कहीं ना कहीं से आपको मदद करते हैं, कहीं ना कहीं से आपको क्लू मिलता है, कहीं ना कहीं से आपको उनका इंटेंशन पता लगता है या उनकी बातों से, क्योंकि आप इंट्यूटिव बहुत हो। बट यहाँ पर मैं आपको यही एडवाइस दूंगी, आपको अपनी इंट्यूशन की सुननी, क्योंकि आप अपनी इंट्यूशन की नहीं सुनते। जिस दिन आप अपने मन की बात सुनना स्टार्ट कर दोगे, उस दिन आपके शत्रु आपके साथ कोई भी चाल चल नहीं सकेंगे। तो ये जो है आपके साथ जो भी चालें चलते हैं, कहीं ना कहीं उसका क्लू आपको मिल जाता है, कहीं ना कहीं उसका रूट आपको मिल जाता है कि किस तरह से ये आपको जो है बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं, पैचअप के बहाने, हमदर्दी के बहाने, अपनेपन के बहाने। और ये जो है आपकी लाइफ से गुड लक, जो आपकी लाइफ में गुड लक चल रहा है, जो आपकी लाइफ में शुभता चल रही है, उस शुभता को कम करना चाहते हैं। और यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड है। इन शत्रुओं का मकसद फिर से पैचअप करना। देखिए क्या होता है, जब भी आपकी किसी से शत्रुता हो, जब भी आपकी किसी से दुश्मनी हो और वो दुश्मन आपसे पैचअप कर ले, कंप्रोमाइज़ कर ले, माफ़ी मांग ले, उसके बाद उस पर विश्वास आपको नहीं करना है। भले आप उनसे पैचअप कर लीजिए, ऊपर ऊपर से आप सुलह कर लीजिए, बट आपको विश्वास रत्ती भर भी नहीं करना है, क्योंकि आपका विश्वास जीत कर ये तंत्र मंत्र के बहाने आपको किसी तरह से बर्बाद करना चाहते हैं। और आज की डेट में लोग जो है वो सामने रहकर जो है आपको अटैक नहीं करेंगे, आपको पीठ पीछे से अटैक करेंगे।
पीठ पीछे से इन द सेंस आपकी गॉसिप कर देंगे, आपके काम बिगाड़ देंगे, या फिर आपको बैक स्टेप करेंगे in the form of black magic, तंत्र मंत्र, नेगेटिव एनर्जी सेंड करके, कर्सिंग करके, और ये सब चीज़ें, कुछ चीज़ें आपको भेजकर तंत्र मंत्र और उसके सहारे जो है आपकी लाइफ को टोटली रियून करना चाहते हैं, इस स्टेट में लाना चाहते हैं, इस एनर्जी में आपको लाना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको जो गाइडेंस है वो यही दिया जा रहा है, जब कभी भी आपका किसी से ये कह सकते हैं आपकी दुश्मनी हो जाए, शत्रुता हो जाए और उसके बाद फिर से आपका उनसे पैचअप हो जाए, फिर से सुलह हो जाए, रिकन्सिलेशन हो जाए, आपको उन पर वन परसेंट, एक परसेंट भी विश्वास नहीं करना है। आप उनसे थोड़ा सा दूरी ही बना के चलिए, क्योंकि ऐसे लोग किसी खाद्य पदार्थ के ज़रिए, किसी पेय पदार्थ मतलब ड्रिंक्स के ज़रिए, किसी फूड के ज़रिए, किसी प्रसाद के ज़रिए आपको कुछ ऐसी चीज़ खिला सकते हैं जिससे आपकी ज़िंदगी जो है वो ख़राब हो जाए। कई बार आपके घर में इंटर करके वो कुछ ऐसी चीज़ें छोड़ जाएं जिसके थ्रू आपका जो है सोर्सेस ऑफ इनकम ख़त्म हो जाए, या आप बीमार पड़ जाओ, कुछ ऐसी चीज़ खिला दे जिससे आप बीमार पड़ जाओ, धीरे धीरे स्लो पॉइजन के रूप में, और आप कुछ भी हो सकता है, है ना। तो यहाँ पर आप बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता है। आप अपने इंट्यूशन को समझिए, आप अपनी सोल वॉइस को समझिए कि सामने वाला इतना मीठा क्यों बन रहा है, सामने वाला आपके साथ इतना अपनापन क्यों दिखा रहा है, आपकी इतनी सपोर्ट क्यों करने लगा है अचानक से, इसका नेचर इतना चेंज क्यों हो गया है। ये तो आपसे जलता था, ये तो आपको कभी आगे बढ़ता देख ही नहीं सकता था, फिर अचानक से क्या हो गया जो इसका मन बदल गया। ये उसका मन नहीं बदला है, ना ही उसको apne kiye par pachtawa है, बल्कि ये बदले की भावना से, उस जलन की भावना से ही आपके पास फिर से आया है और फिर से आपको किसी ना किसी जाल में, अपने किसी जाल में फंसाने की कोशिश कर रहा है, फिर से ये आपको बर्बाद करने के लिए कोशिश कर रहा है। ऐसे लोगों से सतर्क रहिए और अपनी आत्मा की आवाज़ को ज़रूर सुनिए। जो भी आपको इंट्यूशन आता है आप उसको समझिए और किसी पर भी विश्वास नहीं कीजिए, क्योंकि एक बार अगर आप किसी को टटोल लेते हो कि ये इस, इस तरह का इंसान है, फिर तो आपको कभी भी उस इंसान पर विश्वास नहीं करना चाहिए। और ये जो इंसान है इसका फिर से आपकी लाइफ में आना जो है वो आपको बर्बादी के रास्ते में ले जाने का एक फिर से एक प्रयास है। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।